आइए सुनते हैं हरि शंकर गोयल जी की कहानी, अपना घर है स्वर्ग से सुंदर। सुधा आज बड़ी खुश थी, और हो भी क्यों नहीं, उसके बेटे शेखर के विवाह की प्रथम वर्षगांठ जो आने वाली थी फरवरी को। खुशी और उमंग से चेहरा दमक रहा था उसका। पाँव थे कि ज़मीन पर पड़ते ही नहीं थे, मानो वो उसे उड़ाकर ले जा रहे हों। फटाफट घर का सारा काम निपटाकर थककर सोफे पर निढाल लेट गई। डबल मार जो थी, नौकरी भी करो और घर का काम भी करो। काम वाली बाई तक नहीं लगा रखी थी उसने। सतीश ने उससे बहुत कहा था कि कम से कम एक बाई लगा लो जो झाड़ू पोछा, बर्तन, कपड़े का काम कर दे, लेकिन उसके सिर पे तो भूत सवार था कि नहीं लगानी कोई बाई वाई। बाई अच्छा काम नहीं करती, आए दिन बहाने बनाकर छुट्टी करती रहती है। कभी लेट आती है तो कभी आती ही नहीं। ऊपर से बताती भी नहीं कि वो आज आएगी कि नहीं। महारानी का इंतज़ार करो, करते रहो। जब बहुत देर तक नहीं आए तो फ़ोन से पूछो कि महारानी जी आज पधारने का कष्ट करेंगी या नहीं, और वो बड़ी मासूमियत से कहेगी, मैडम जी आज घर पर बहुत ज़रूरी काम आ गया था इसलिए नहीं आ पाऊँगी। तब बड़ा गुस्सा आता है, लेकिन दांत पीस कर रह जाने के अलावा और कर क्या सकते हैं। लेकिन गुस्से पर नियंत्रण कर मीठी आवाज़ में फिर भी कह देते हैं, तो ये बात तुम फ़ोन पे तो बता सकती थी ना? हाँ मैडम जी, बता तो सकती थी, पर मैं भूल गई थी। वैसे तो तू दिन भर फ़ोन पे लटकी रहती है, मगर ज़रूरत के समय तू हमेशा ही फ़ोन करना भूल जाती है। और वो हंसकर कहती, मैडम जी मेरी तो आदत ही भूलने की है, कितने घरों को संभालती हूँ मैं, अब किस किस मेम साहब को फ़ोन करूँ, आप ही बताइए मैं भी क्या करूँ। बड़ी ही मासूमियत से वो कहती, इतनी मासूमियत पर तो भगवान भी रीझ जाए। ऐसे वाक्यों से बचने के लिए ही उन्होंने बाई नहीं लगाई, ऐसा वो कहती हैं। सुधा के थके हुए चेहरे को देखकर सतीश का दिल उदास हो जाता है। चेहरे पर करुणा के भाव के साथ साथ असीम प्यार भी उमड़ता है सुधा के लिए, लेकिन सुधा है कि मानती नहीं। बहरहाल सतीश ने सुधा के बालों में उंगली फिराते हुए कहा, शेखर से बात हुई क्या? नहीं, आजकल तो नहीं हुई। फिर वो फरवरी वाला कार्यक्रम करना है कि नहीं? करना क्यों नहीं है? कहीं शेखर ने और कोई कार्यक्रम तो नहीं बना लिया है? नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है? ये बात तो बहुत पहले ही हो चुकी थी कि शादी की पहली वर्षगांठ तो आगरा ही मनाएंगे। हो सकता है उसे याद नहीं रहा हो। ऐसा कैसे हो सकता है? दृढ़ विश्वास से उसका चेहरा दमक रहा था। चलो पूछ लेते हैं अभी, कहकर सतीश ने शेखर को फ़ोन लगा दिया। थोड़ी देर कुशल क्षेम पूछने के बाद और इधर उधर की बातें करने के बाद मुद्दे पर आते हुए सतीश ने पूछा कि वो आगरा कब आ रहा है। शेखर ने कहा, अभी तो कोई कार्यक्रम नहीं बनाया। सतीश ने विस्मय से पूछा, क्या मतलब? तेरी शादी की पहली सालगिरह आने वाली है और तूने अभी तक आने का कार्यक्रम नहीं बनाया? मैं सोच रहा था पापा हम लोग शादी की पहली सालगिरह कहीं बाहर जाकर मनाएं, मतलब भारत से बाहर। क्यों, ऐसा क्यों? अपनी तो बात हुई थी कि पहली सालगिरह आगरा में ही मनेगी धूमधाम से, फिर ये विदेश में जाने की बात कहाँ से आई?
वो सविता कह रही थी कि पहली सालगिरह पेरिस में मनाएंगे, इसलिए मैंने आगरा आने का कार्यक्रम अभी नहीं बनाया। सतीश अचानक ही चौंक गया ये सुनकर। उसने तो ऐसा सोचा ही नहीं था। थोड़ा संभल कर बोला, क्या पेरिस जाने का कार्यक्रम बन गया? हाँ पापा, प्लेन के टिकट भी करा लिए हैं और होटल भी बुक हो गई है। शेखर बोला, अच्छा मम्मी से बात कर ले। और फिर से वही बातें हुई। सुधा काफ़ी नाराज़ लग रही थी। तूने पेरिस का कार्यक्रम बनाने से पहले एक बार भी पूछा नहीं। माँ बेटे में थोड़ी देर नोकझोंक होती रही, फिर मुझे हस्तक्षेप करना पड़ा। ठीक ही तो है, जिनकी सालगिरह है उनको ही कार्यक्रम बनाना चाहिए। कहाँ जाना है, कब जाना है, कहाँ कहाँ घूमना है, आदि आदि। लेकिन जब पहले बात हो गई थी कि पहली सालगिरह आगरा में ही मनेगी, तो अब कार्यक्रम क्यों बदला और हमसे पूछा तक नहीं, ये सही नहीं हुआ। मुझे लगा कि बाहर का कार्यक्रम बनाया, इसके बजाय इसका दुख ज़्यादा था कि हमसे पूछा तक नहीं। मैंने सांत्वना देते हुए कहा, दोनों को जहाँ अच्छा लगे वहाँ जाएं, इसमें हमें क्या परेशानी है। नहीं, परेशानी तो कुछ नहीं है, मगर दुख इस बात का है कि ये बात पहले ही हो गई थी कि पहली सालगिरह आगरा में अपने घर पर ही मनेगी, फिर इसमें परिवर्तन क्यों हुआ? आगे की सालगिरह तो ये लोग जहाँ चाहे वहाँ मनाएं, हमें क्या? कोई बात नहीं, जाने दो, जहाँ जाएं उनकी मर्जी, वहाँ मनाएं, आखिर सालगिरह उनकी है। सुधा मन में टीस लेकर चुप हो गई। वैसे माँ बाप का कर्तव्य भी यही है कि अपने बच्चों की खुशी में ही अपनी खुशी तलाश करें, पर मन में एक छोटी सी कसक ज़रूर रह गई थी कि पेरिस का कार्यक्रम बनाते वक्त हमसे सलाह भी नहीं ली गई। लेकिन इतनी छोटी सी बात को गले से लगाना ठीक नहीं था, अतः उसे भुला देना ही उचित समझा। दिन बीतते चले गए। होली आने वाली थी। होली पर शेखर को हालांकि छुट्टी नहीं मिली, लेकिन वर्क फ्रॉम होम करने की इजाज़त ज़रूर मिल गई थी। पूरे एक सप्ताह का कार्यक्रम बनाया था उसने। होली से एक दिन पहले वो लोग आ गए। घर में उत्सव जैसा माहौल हो गया। वैसे उत्सव तो था ही, लेकिन शेखर और सविता के आने से चार चांद लग गए। खूब जी भरकर होली खेली। स्वादिष्ट गुजिया और पकवानों से होली का आनंद दुगना हो गया। होली पर सबसे रामा शामा हुई। सविता के पापा श्याम सुंदर जी का फ़ोन आया तो पता चला कि सविता कानपुर रविवार को जाएगी, सात दिन वहाँ रुकेगी। सतीश अवाक रह गया। सविता ने तो अभी तक बताया ही नहीं कि वो कानपुर कब जाएगी, कब वापस आएगी। अपनी मर्जी से ही कार्यक्रम बना लिया, हमसे पूछा तक नहीं। सतीश को थोड़ा नागवार गुजरा। सुधा से जब इसकी चर्चा हुई तो उसे भी नागवार लगा, लेकिन अब तो कार्यक्रम भी बन चुका था। सतीश को लगा कि क्या वो अवसर आ गया है जब अपनी नाराज़गी जाहिर कर देनी चाहिए। सुधा ने उसे रोका, त्योहार का अवसर है, ऐसे में कोई उल्टी सीधी बात ना हो जाए। सतीश ने उसे समझाने की कोशिश भी की कि हो सकता है कि दोनों अभी नादान हैं, लेकिन उनको बताना तो पड़ेगा कि एक बार घर वालों से भी विचार विमर्श करना आवश्यक है।
लेकिन सुधा ने उसे रोक दिया और बात आई गई हो गई। सविता कानपुर चली गई। शेखर भी अपनी ड्यूटी पर जाने वाला था। इन दिनों कोरोना वायरस का संकट तेज़ी से बढ़ रहा था। पूरे विश्व में यह महामारी फैल चुकी थी। सुधा ने शेखर को बहुत समझाया कि अपने बॉस से एक बार बात करके यहीं से वर्क फ्रॉम होम कर ले, लेकिन शेखर नहीं माना और ड्यूटी पर चला गया। इधर कोरोना संकट तेज़ी से फैलने लगा। पूरे देश में लॉकडाउन घोषित कर दिया गया। जो जहाँ है वहीं रहेगा, ऐसी घोषणा प्रधानमंत्री जी ने टेलीविज़न पे कर दी। शेखर ड्यूटी पर, सविता कानपुर और सतीश व सुधा आगरा में। सुधा बहुत चिंतित हो रही थी कि शेखर अकेला है। उसने बहुत कहा कि मेरे शेखर को चेन्नई से बुलवा लो, लेकिन कैसे बुलवाते? एयर सर्विस बंद हो चुकी थी, कार से आ नहीं सकते थे, फिर क्या करते? फिर यात्रा में कोरोना संक्रमण का खतरा भी था। अब सुधा थोड़ी चिंता में रहने लगी। उसने कहा, आपकी तो प्रशासन में अच्छी पकड़ है, मेरी बहू सविता को ही बुलवा दो। आपने बहुतों के पास बनवा दिए हैं, एक पास सविता का भी बनवा दो जिससे वो यहाँ आ जाए। सतीश ने पूछा, क्या सविता ने तुझे ऐसा कहा? नहीं। फिर ऐसा क्यों कहती हो? जब उसकी इच्छा यहाँ आने की है ही नहीं तो हम उसे ज़बरदस्ती क्यों रखें? अपने मम्मी पापा के पास रह रही है, खूब रहने दो उसे, जब तक उसका मन न भरे। सुधा चुप रह गई। उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसके वात्सल्य में कहाँ कमी रह गई। उसने सोच रखा था कि इस बार गर्मियों की छुट्टियों में वो अपने बेटे बहू के पास जाकर पंद्रह बीस दिन रहेगी, लेकिन अब उसने अपना विचार बदल दिया है। अब वो कहती है कि अपना घर ही स्वर्ग से सुंदर होता है, इससे बढ़कर आराम और कहाँ मिलेगा। तो ये थी हरि शंकर गोयल जी की कहानी अपना घर है स्वर्ग से सुंदर। सुनने के लिए धन्यवाद।